हेलो फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं shahjana, आपका स्वागत है मेरे किचन में। आज हम बनाने वाले हैं एक फिंगर जो बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी बनकर तैयार होती है। इसे आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, इफ्तार में बहुत ही पसंद आएगी। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। सबसे पहले मैंने पर मैंने पैन चढ़ाई है। पैन गर्म होते ही इसमें हम दो छोटा चम्मच तेल डालेंगे। तेल गर्म होते ही इसमें हम एक छोटा चम्मच जीरा डाल देंगे। तेल में हम जीरा डालने के बाद एक दो सेकंड के लिए फ्राई होने देंगे ताकि इसका खुशबू तेल में आ जाए। एक दो सेकंड फ्राई होने दें, उसके बाद हम इसमें बाकी की चीज़ें डालेंगे। एक मीडियम साइज़ का मैंने बारीक काटा हुआ प्याज लिया है। इसे अब हम एक दो मिनट भूनेंगे। हमें प्याज को बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसका थोड़ा सा सॉफ्ट हो जाए, इतना ही हमें चाहिए। ये देखिए दो मिनट हमने भून लिया है। अब इसमें हम एक छोटा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट डालेंगे। अदरक लहसुन को हम दो तीन मिनट के लिए भून लेंगे ताकि इसका कच्चा फ्लेवर ख़त्म हो जाए और इसका भुनने का खुशबू आए। ये देखिए हमने अदरक लहसुन भून लिया है, इसका कच्चा स्मेल ख़त्म हो गया। इसमें अब हम उबला हुआ आलू डालेंगे। चार उबला हुआ आलू को मैंने बॉईल करके इसको छिलका उतार के मैंने इसे मैश कर लिया है। इसमें अब हम डालकर इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे हम अच्छी तरह से मिला लेंगे। इसके बाद इसमें हम बाकी के मसाले डालेंगे। इसे अच्छी तरह से मिला दें। इसके बाद इसमें हम एक छोटा चम्मच चिली फ्लेक्स डालेंगे, एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे, एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है और एक चम्मच मैंने गरम मसाला पाउडर लिया है। साथ ही साथ मैंने एक चम्मच रेड चिली पाउडर लिया है और स्वाद अनुसार मैंने नमक लिया है। आप अपने अनुसार नमक लीजिएगा। उसके बाद मैंने आधा छोटा चम्मच काली मिर्च का पाउडर लिया है। साथ ही साथ मैंने एक छोटा चम्मच आमचूर पाउडर लिया है। आमचूर पाउडर के जगह आप कोई भी खटाई का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें आप चाट मसाला भी ले सकते हैं या फिर नींबू का रस भी ले सकते हैं। सारा चीज़ों को अच्छी तरह से मिलाने के बाद ये देखिए मैंने अच्छी तरह से मिक्स कर लिया है। मसालों को अच्छी तरह से मैंने भून लिया है। मसाला अब हमारा अच्छी तरह से भुन गया है तो इसमें अब हम अंडे डालेंगे। पांच अंडे को मैंने उबाल कर इसे ठंडा होने के लिए रख दिया था। उसके बाद मैंने इसे ग्रेट कर कर ले लिया है। ठंडा होने के बाद ही आप ग्रेट करें तो ही अच्छी तरह से ग्रेट होगा। गरम गरम अंडे में अच्छी तरह से ग्रेट नहीं होता है। इसके बाद मैंने साथ ही इसमें धनिया पत्ता डाल दिया है। सारे चीज़ों का अब हम हल्के हाथों से मिक्स कर लेंगे। हमें बहुत ज़्यादा अब हमें इसे नहीं भूनना है, नहीं तो सारे।
ग्रेट किया हुआ अंडा सारा टूट जाएगा, इसलिए हमें बस हल्के हाथों से एक मिनट के लिए भून लेना है। इसे मसालों के साथ मिक्स कर लेना है ताकि सारे मिर्च मसाले अच्छी तरह से मिक्स हो जाएँ। इसके बाद हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। इधर मैंने दो ब्रेड स्लाइस लिया है। मैंने छोटे साइज़ का वाइट ब्रेड लिया है, आप चाहे तो बड़े साइज़ का भी ले सकते हैं। इसे अब हम अच्छी तरह से ऊपर से सारे मिक्सर को हम डालकर अच्छी तरह से चिपका लेंगे। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से कर लिया है। इसी तरह से हम दोनों ब्रेड में अच्छी तरह से मसाला भर देंगे। ये देखिए मैंने दूसरे स्लाइस में भी ऐसे ही दबा दबा कर अच्छी तरह से हम मसाला भर लेंगे। मैंने दोनों स्लाइस को अच्छी तरह से भर लिया है। इसे अब हम बीच में से कटिंग कर लेंगे। अगर आप बड़े स्लाइस का यूज कर रहे होंगे तो आप तीन यूज़ का बना सकते हैं। मेरा छोटा ही था इसलिए मैंने इसे दो बना लिया है। देखिए मैंने सारे स्लाइस में अच्छी तरह से मसाला भर कर तैयार कर लिया है। इसे अब हम 10 मिनट के लिए सेट होने के लिए रख देंगे। इसके बाद हम आगे का प्रोसेस करेंगे। इधर अब हम इसमें एक बाउल में मैंने चार चम्मच मैदा लिया है। इसका हमें एक सैलरी तैयार करना है। इसके लिए मैंने चार चम्मच मैदा ले लिया है। अब इसमें हम थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसका एक घोल तैयार करेंगे। हमें बहुत ज़्यादा पानी नहीं डालना है एक ही बार में, नहीं तो इसका गुठलियाँ बन सकती है। ये देखिए मैंने इसे बनाकर तैयार कर लिया। इसमें अब हम एक छोटा चम्मच रेड चिल्ली पाउडर और एक छोटा चम्मच नमक डालेंगे ताकि ये सेलरी हमारा फीका ना बने। इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। हमें इस तरह का हमें घोल तैयार कर लेना है। इधर अब मैंने ब्रेड क्रम्स भी रख लिया है। इसे अब हम पहले एक पानी में डालेंगे। इस घोल में हमें पहले डुबो लेना है। इसके बाद इसमें हम एक्स्ट्रा पानी हम निकाल देंगे। इसके बाद इसे ब्रेड में अच्छी तरह से कोट कर लेंगे। इसे दोनों तरफ से अलट पलट कर अच्छी तरह से हमें ब्रेड क्रम्स में हमें अच्छी तरह से कोट कर लेना है। आप चाहे तो इसे डबल लेयर भी कर सकते हैं। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से कर लिया है। इसी तरह से मैंने बाकी के भी ब्रेड egg Fingers को मैंने अच्छी तरह से ब्रेड क्रम में कोट कर के लिए रख लिया है। इसे आप चाहे तो फ्रीजर में रख कर पूरे महीने भर के लिए भी रख सकते हैं इसे स्टोर करके। अब हमें फिंगर्स को फ्राई कर लेना है। ये देखिए मैंने इधर तेल को अच्छी तरह से गर्म होने के लिए रख दिया था। तेल जब अच्छी तरह से गर्म हो जाए तो इसमें अब हम एक एक करके सारे फिंगर्स को हम डाल देंगे। एक बार में जितना आसानी से आ सके उतना हमें डाल लेना है। तेल हमें हाई फ्लेम में ही रखना है, नहीं तो हमारा ब्रेड में सारा तेल पी जाएगा, इसलिए हमें इसे हाई फ्लेम में ही फ्राई करना है।
एक तरफ़ से पकते हुए दो तीन मिनट हो गया है, इसका अब हम साइड चेंज कर लेंगे और इसी तरह से हमें दोनों तरफ़ पलटा पलटा कर हमें गोल्डन ब्राउन आने तक पका लेना है। ये देखिए मैंने सारे को अच्छी तरह से पलटा दिया है और इसी तरह से हमें हाई फ्लेम में हमें गोल्डन ब्राउन कर लेना है। इसे मीडियम फ्लेम में या लो फ्लेम में ना करें, नहीं तो बहुत ही ज़्यादा तेल पी जाता है ब्रेड, इसलिए जब भी फ्राई करने से हाई फ्लेम में ही करें। ये देखिए हमारा चार से पाँच मिनट हो चुका है और हमारा एक फिंगर बनकर तैयार हो गया। देखिए बहुत अच्छा कलर आया है इसमें से। इस टाइम में हमें इसे निकाल लेना है। ये देखिए मैंने अच्छी तरह से इसे फ्राई कर लिया है। इसे अब हम टिश्यू पेपर पर निकाल लेंगे ताकि इसका एक्स्ट्रा ऑयल निकल जाए। एक एक करके मैंने सारा फिंगर्स निकाल लिया है। इसी तरह से हम बाकी के एक फिंगर्स को हम तैयार कर लेंगे। ये देखिए बहुत ही टेस्टी क्रिस्पी हमारा egg Fingers बनकर तैयार हो चुका है। ये बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। इसे एक बार आप ज़रूर ट्राई करें। इफ्तार में या या शाम के छोटी मोटी भूख हो तो इसे आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत पसंद आएगा। अगर मेरी वीडियो थोड़ी भी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चलते हैं, मिलते हैं अगले ही नेक्स्ट वीडियो में। अस्सलाम वालेकुम, खुदा हाफिज़।